हलो स्टूडेंट मैं शाहिन लूथरा आज हम करेंगे क्लास एट का मैंस का चैप्टर नंबर वन रैशनल नंबर उसके एक्ससाइज 1.1 यह जो हमारी बुक है यह हमारी क्लास एट की न्यू बुक है जो न्यू एडिशन आया उस एक्ससाइज हमारी में 1.1 में स्रिफ 3 कोशन हमें यहां पर दे रखे हैं 1st chapter के अंदर तो 1st question है name the property under multiplication using each of the following अब यहां पर हमें जो यह दे रखी हैं जो हमें यहां पर rational numbers दे रखे हैं जो multiplication दे रखी हैं यहां पर यह कौन सी property हैं हमें बताने name the property under multiplication यह कौन सी properties जो हैं इसमें लगी हुई हैं वो हमें इसके अंदर बता ठीक है, तो first देखो, minus 4 upon 5 into 1 equal 1 into minus 4 upon 5 equal minus 4 upon 5, अब यहाँ पे हमारी कौन सी property है, देखो properties पे हमारी काफी सारी properties आते हैं, जिस पे हमारी identities भी आ जाती हैं, properties के अंदर, अब यहाँ पे एक चीज़ देखो, अगर हम minus 4 upon 5 को हम multiply करें 1 से, तब भी हमारा यही answer आएगा, अगर हम 1 क minus 4 upon 5 से multiply करें, तब भी हमारा same यही answer आएगा, तो 1 क्या है, 1 is the multiplicative identity है इसके अंदर, क्योंकि अगर हम 1 को किसी भी number से multiply करें, तो हमारा वही number आता है, जैसी कि मैंने आपको इसकी introduction वीडियो में समझाया हुए, तो आपको इसके लिए introduction वीडियो भी जो है वो देखनी क्योंकि उसके अंदर सारी properties मैंने आपको समझा रखी है, और आप जो channel की playlist पर जाके उसको देख सकते हैं, इससे पहले वाली वीडियो जो है, वो आपकी इसकी introduction वीडियो है, तो इसको इसको हमें यही समझना है, कि जब भी हम किसी number से 1 को 1 से multiply करें, तो सेम वही number आ जाता ह तो 1 is the multiplicative identity, second देखो minus 13 upon 17 into minus 2.7 equal, अब देखो यहाँ पे देखो minus 13 upon 17 into minus 2.7, अब equal किसके है, minus 2.7 into minus 13 upon 17, अब यहाँ पे भी minus 13 upon 17 है, यहाँ भी minus 13 upon 17, minus 2 upon 7 minus 2 percent, यह कौन सी हमारी property है, इसको बोलते है हमारी committative property, अब committative property में क्या होता है, committative property में हमारा यह होता है, देखो, अगर मैं 5 plus 3 करूँ, या फिर 3 plus 5 करूँ, तो दोनों में answer क्या आएगा हमारा, 8 ही आता है, ठीक है, तो इसका मतलब यह है, चाहे आप इसको इससे multiply करो, चाहे आप इसको इससे multiply करो, मैं अब आप आप प्लस करके दिखा देना, अगर आ हमारी multiplicative inverse, अब multiplicative inverse किया है, minus 19 upon 29 को जब हम reciprocal करते हैं, कोई भी यहाँ पर rational number दे रखा है, जब उसको multiply करते हैं, उसके reciprocal से तो हमेशा क्या आता है, 1 ही आता है, अब आप इसको cut करोगे, तो minus 19 को minus 90 से तो 1 आएगा, 29 को 29 से करोगे, तब भी हमारा 1 ही आएगा, ठीक है, तो इ multiplicative inverse से जब हम करते हैं, उसको multiply, तो हमारा क्या आता है, हमेशा 1 आता है, जब उसका reciprocal, अब minus 19 upon 29 का multiplicative inverse किया हो गया, 29 upon minus 19, तो हमारा answer क्या आएगा, 1 ही आएगा, ठीक है, समझ में आ गई, multiplicative inverse मतलब जब इसका reciprocal होगे, यहाँ पर कोई भी rational number हो सकता है, जब उसके reciprocal से multiply हमेशा 1 ही आता है, जिसको हम बोलते है, multiplicative inverse, तो यह हो गया हमारा question number 1, question number 2 में हमें बोला गया है, tell what property allow you to compute 1 upon 3 into, bracket में हमें दे रखा as, देखो, अब यहाँ पर हमारी जो property है, वो कौन सी लग रही है, इसको समझो अच्छे से, अब यहाँ पर दे रखा 1 upon 3 into, bracket में 6 into 4 upon 3, as 1 upon 3 into 6, फिर हमारा bracket में 4 upon 3, आब यहाँ पर देखो, हमारे पर तीन number जैसे दे रखा है, A, B और C, ठीक है, तीन दे रखा है, अब इसके अंदर मैं अगर पहले A into B कर देती हूं, और C को मैं बहार रखती हूं, ठीक है, एक तो हमारे यह हो गया, दूसरा, अगर मैं यहाँ प को बहार रख के, B और C को अंदर रख दे, सेम इसी तरीके सही हाँ पर हुआ है, यहाँ पर 1 upon 3 को बहार रख दे, 6 into 4 upon 3 अंदर हो गया, अब यहाँ पर 4 upon 3 बहार हो गया, तो 1 upon 2 into 6 अंदर हो गया, इसको बोलते हैं, associated property, ठीक है, यह आपको याद रखना है, question number 3 देखो, the product of the 2 rational numbers is always, जब भी हम 2 rational numbers को आपस में, product मतलब multiply, जब भी हम 2 rational numbers को आपस में multiply करते हो, तो answer हमेशा हमारा rational number ही आता है, ठीक है, तो यह बड़ी छोटी से exercise थी, हमारा chapter भी complete हो गया, hopefully आपको यह helpful लगाओ video, वीडियो helpful लगे तो please like share, subscribe करे, thank you.